कि अधिन एक्रिमेंट में हो रहा है मारा हूं और दश दिर से बूकर ताल पें इसलिए आल श्राइक पैस्वा लिया अगा कि नमस्कार अभी हम खड़े हैं आएम टी मानेसर में करोना काल के बाद लोगी आम लोगी जिन्दिके जहां पट्री पर लोटने का दावा किया जा रहा है लेकिन अगर हम अधियोगी क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों के हालात देखें उनकी जिन्दीगी पर प्रभा हो और हर साल मिलने वाले बेतन बड़ोत्री को लेकर लगातार धडर्ना परधर्शन कर रहा है कुछ समय पहले हम ने आपको बावल हो दिऊगी ज西 के मज़दूर क्षेत्र को अधियन अपने बेतन-परधर्शन कर रही ही इसी तरह से कई और इस इलाके में बहुत सारे यूनियन्स हैं वरकर्स लगातारी इस तरह की डिमांड लेकर प्रदेशन कर रहे हैं आज हम ऐसी ही एक फेक्टरी सक्तियम आटो पार्ट कंपनी हैं जिसके बाहर हम खड़े हैं जिसके मजदूर कल से काम पूरी तरह से बंद करके अंदर हरताले बैठे हैं यहां करीब सोला स कंपनी चल हो गई थी हमें काम के लिए बुला लिया था पांस मई को हमारी फिर उसके बाग पेमेंट के बारे में बातचीत हुई लेकिन पेमेंट इन्हों ने इसमें लोकडाउन की जो आपरेल की देनी थी जैसे गवर्मेंट की गाइडलाइन थी किसी की तनखा नहीं कट कि हर कंपनी यदि दे रही है तो आप भी दीजिए लेकिन इन्होंने नहीं तो मिटिंग करी फिर हमने एल सी साब डील सी साब डी सी साब शारी जगह अप्लिकेशन लगाई कि यह पेमेंट हमें नहीं दे रहे हैं जबकि हमें पेमेंट साथ तारी को मिल जाती है पिछले कल हम मनेजमेंट से सेटलेमेंट को लेकर मीटिंग करने के लिए गए और जैसे मनेजमेंट को हमने अपनी बात रखिया गए तो उन्होंने साब माना कर दिया कि इतना हम देते हैं से उपर हमारी कोई तो नहीं है हर संभव कोशिस के बाद भी ये मनेजमेंट हमारी बारे में कुछ सोच नहीं रही है हमने कापी परियास किये हैं और कोरोना काल में भी अपना सांती पूरवक तरिक्के से और अपने सिस्टम से हमने हर तरह से इनको मनाने की कोशिस किये अपनी मांगों को पूरे करवाने क बात किये हैं लेकिन उन्होंने आज तक ना ही हमारी कोई बात सुनी है और ना ही सुनने को त्यार हैं जब भी कुछ हम सड़ा वोद्वो करते हैं तो हमें यह लाइनों पर परेशान किया जाता है लेटर दिये जाते हैं दमकी दी जाती है कि तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा कुछ हमारी अधिकारी ऐसे भी हैं जिन्होंने जान बुझकर जबरजस्ती से इस काम को रोका हुआ है सामुई पत्तर पे मांग पत्तर पे बाते नहीं की जा रही और नहीं मीटिंग अरेंज की जाती है परदानों के साथ भी गलत वे अवार किया जाता है उनके खिलाब धुटी कारवाई की धमकी दी जाती है तो हमारी आप सभी से और परशाशन से और सभी समाजिक अपने साथियों से यही अपील है हमारी कि हमारी इस मुही में मदद की जाए बरकर हमारे हैं 425 परमेंट बरकर हैं और लगवें 500 के कैजुल बरकर हैं जो की मिलके काम करते हैं सारी हमारे तेस महीने से एग्रिमेंट नहीं चर्व हो रहा है हम बहुत हड़तार भी कर रहे हैं 10-12 दिन हो चुके हैं कम से कार ना हमारी मनेजमेंट सुन रहे हैं नहीं हमारे परसाशन सुन रहे हैं इसलिए हम अपनी लड़ाई लड़ते रहेंगे जब तक हमारी परसाशन और मनेजमेंट लोगडाउन के पहले हमारी ABC ुषिट चला है करती यह शिवत अचे आई डाई से गयारा और गयारा है इतिन सब्सक्राइब करती लेकिन लोगडाउन के बात जैसे लोड़ लोड़ा खुला तो मनेजमेंट ने अचीप्टेंट को परमेंट को सिर्फ-सर अरू कर दिया उनको वो चीज़ नहीं करने दिया हमारे यहां एक जुलाई 2019 से स्टेल्मेंट चल रहा है जिसमें हमने बहुत शांती पूरुक मावल से 20 महीने हो गया जाज बैठे वे शांती पूरुक बात चल ले थे लेकिन मनेजमेंट का अडियल रवाईय को देखते वे हर कोई भी लड पर इतना टोर्चर की अजार है जो अर्षे जादा जिसमा बहुत ज्यादा प्रोब्लम कर रहे हैं मनेजमेंट वाड़े और इतने में हमारे पतान जी को फिर भी शांती पूरुक माथ कर रहे हैं आप करना चाहो तो कर दो मैंने हम नहीं कर सकते उसे प्लांट बंद करना प अपील है कि हमारा एग्रिमेंट जल से जल कराए जाए जाए जाता है तो उसको निकाल दी जाता है हम नहीं काफी समझाया हमा सर देखो जो पिछला एग्रिमेंट वायता चलो उस पर बातचीत कर ले लेकिन उसको दिखाते हुए थोड़ा हडाउन है आज कंपनी के आला थोड़ी कमजोर हम नहीं उसको देखते हैं हमा चलो सर इसको थोड़ा उपर नीचे करके उसके लिए भी आउम सिटलंइन करने के लिए तयार है लेकिन बातचीत करो लेकिन वह बात्चीत करने के लिए तयार है वह खहली चाहता है कि यहां जो वरक्रेंद वह travaill करते हैं जबकी जो मनेजमेंट मेंच्मेंट का रह्या वह वह बिलकुल एक तरफा गलते पांच माई को हमारा वो खुली थी 21 माई तक यह बादचीत होते होते चली गई थी फिर हमने यह क्या था कि उसमें हमने देखो सर कितने कॉम्प्रेमाईज गिये बस विदायनों ने बंद कर दी लड़के अपने साधन से वहां से घर से आते दोसो दोसो किलोमेटर से बंदे आये हैं रास्ते में पुलिस बैरिकेट्स भी लगे हुए थे उनसे किसी तरीके से बचके कैसे भी बादचीत करके जब यहां पर पहुंचे लेकिन जैसे ही परमा सब्सक्राइब में परमानेट हैं और चस्तों के आसपास हैं कैजबल जो वो क्यों बैठे वो इसलिए बैठेगी उनका जो ओवर टाइम था वो ना डवल दिया जा रहा है और जो सरकार चुट्टी देती है ना वो चुट्टी पूरी दी जा रही है उनका गेट पास में ल सब्सक्राइब मिला तो पैसा भी उनको रोग लिया गया है और जबरदस्ती मंद चाहिए प्रोडेक्शन करवा रहे हैं बारा गंटे की जबरस्ती कंटिन ना इटी डूटी करवा रहे हैं लोगों से और जगह तो लगबग बहुत सी जगह फुल पैमेंट दी गई लेकिन आमने क्योंकि कटिन दौर था उसको देखते हुए 25 परसेंट सेलरी अपनी कटवाई लेकिन इन्होंने वह चीज दिखाई नहीं जो सहमती आमारे साथ होनी चीए थी या जो सानूब उती होनी चीए थी वह चीज इन्होंने कभी नहीं दिखाई लगभवी 20 मीं नभी चुके हैं और इन्होंने मनेजमेंट के कड़े रवई के कारण हम तिख्रे दस दिन से भूब बालत रभी हैं लेकिन मनेजमेंट बिलकुल भी अपने प्रांस पर अडीगा प्रस्रेमस नहीं हो रही है भूशी का रोज पर करक्टे हुए आज हमारे युन बोडी के प्रतियुके ने जो फैंसला लिया उनके समर्पन में हम भी आज यहां करने पर गठे हैं और जब तक यह फैंसला नहीं होगा जै उसके लिए हमें कितना लग जाए हम यहां के उतने वाली नहीं है जब तक कोई समधान नहीं होता यही रहेंगे कहां जाएं इसमेने से प्रफिलिक परिशान है यहां पर बेनिमेंट ने कर पा रहे हैं ना हमारी मेंट पूरी हावी हो रही है जिसके करने हमें यह बड़ा कदम उखाना पड़ा जब जब जी हम तो अंदर शांती पूरवक और जब तक बैठे रहेंगे जब तक हमारे समधान कोई नहीं हो जाता है